हेलो गाइज मैं हूँ तपन आप सभी का स्वागत करता हूँ एक्सपेरिमेंट एकर आइडियाज में गाइज इस वीडियो पर मैं एक बहुती संदर वाटर हीटर बना कर दिखाने वाला हूँ क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि अभी थंडी का मौसम चालो हो गया है और इस टाइम पर नहाने के लिए काफी दिक्कत आता है क्योंकि पानी बहुती ज्यादा थंडा रहता है तो इसके लिए नहाने में हमें प्रॉब्लम होता है एक बहुती यूनिक सा एक वाटर हीटर बनाकर आप लोगों को दिखाने वाला हूँ वीडियो को एंड देख देख 250ガard करें हैञा चाहिम और इसके हिसाब से घुडू पीपीजी सेट राउन शेप में कंड है लेया हूं और इसको कई में रखते हैं यहाँ na वाटर हीटर लिया है यह 500 वाटर हीटर है यह 220 वोल्ट से डायेट काम करता है तो इसको हम इसमें यूज करेंगे यह काफी जादा गरम हो जाता है यह बहुत ही सस्ते में भी आता है तो फटा-फट से उसका जो बोडी है उसको खोल लेते हैं अमें खाली एलिमेंट चाहिए तो यह वाला एलिमेंट हम लेंगे तो यह जो एलिमेंट है काफी सस्ते में मिल जाता है मार्केट से सिर्फ सो रुपे के अंदर यह मिल जाता है तो इस एलिमेंट को पीविजी सीट के ऊपर रखके हमें इस तरह मार्किंग कर लेना है और जो मार्किंग किया हुआ जगा को क्योंकि element काफी हीट होने वाला है और प्लास्टिक पिगल जाएगा उससे उसके टच में रहेगा तो इसलिए हमने इसका जो होले थोड़ा बढ़ा किया है और यहां पर हमने अच्छे से मिला लेंगे उसके बाद उसमें अच्छे से हमें लगा लेना है गाइज एमसील को काफी बढ़िया तरीके से दोनों तरफ लगा लिया हूं गाइज इसको अभी रखना पड़ेगा सूखने के लिए कम से कम आठ दंस घंटा रखना पड़ेगा तब ही यह स्ट्र काफी इजी है आपको थोड़ा तेरच्छा काटना पड़ेगा तो एलसेब में बन जाएगा और मैं फैभी कोई लगा के उसको एलसेब में बनाया हूं इस एलसेब वाला पाइप को बिल्कुल हम ऊपर बिठाएंगे जहां से हमारा पानी निकलेगा तो गरम होके तो उस ज पारकिंग के होगा जगागा को हम होल लेंगे होल करके ले ले लियाँ एक नीचे के तरफ किया हे को ऊपर के तरफ किया है और ओपर के तरह में इस तरह से लगाना है éénए खाफी टाइड मे जा रहा है और यह थोड़ा लूज है कोई बात नहीं हम इंसेट घुलम हाकि इसको को अच्छे से मिलाना उसके बाहब अंदर बाहर दोनों तरब अच्छे से हमें लगा लेना है तो माज हथ मुछ है झाल हमने तर को अमझे के सkung टो Bhagए सूखने के लिए अबीआ करें के नीचे वाला धक्कन को भी हम लगा के इंस्टेंट ग्लू से इसे भी फिक्स कर देंगे अब हमने एक पीबीसी पाइप का नेक्टर लिया है आप देख सेकते हैं इस का नेक्टर को हम इस जगा पर बिठाएंगे इसका मेजरमेंट मुझे सही से नहीं पुदा आप अपने इस दिस्टेंस जोड़ा है और 4 007 का डायोड भी जोड़ा है तो आपको भी इसी तरह से एक LED में लेना है और इसमें यह दोनों को लगाना है नहीं तो यह 220 वोल्ट में LED खराब हो जाएगा तो यह दोनों वेयर में अमने जोड लिया है उसके बाद हम यह एलिमेंट के दोनों पॉइंट में हमें दोनों वेयर का कनेक्शन कर देना इसमें पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी होता क्योंकि यह सी करेंट है आप कैसे भी जोड सेकते हैं तो आप यह एलिमेंट में हम सॉल्डरिंग नहीं करेंगे क्योंकि बहुत जादा हीट होगा तो सॉल्डिंग न निकले और काफी अच्छे से हमने कर भी दिया है और अब क्या करेंगे यह जो एलिडी इसके लिए यहां पर हमें एक होल करना पड़ेगा तो फटापट से इसके लिए होल कर लेते हैं 5 mm का लेडी ए तो 5 mm का होल करना है हमें यहां पर एलिडी को फिक्स कर लिया हूँ इसके बाद हम इसको उपर एक कुछ इस तरह से सामने के तरफ एलिडी को रहके इससे भी इंस्टेंट ग्लू से चिपका लेना है गाइज वैर काफी लंबा है तो इतना लंबा वैर नहीं रखेंगे तो यहां से कट कर देंगे तो आधा व के लिए तो एक अंदर से में शीट को डालेंगे और इसे इंस्टेंट गुलू लागा कि अच्छे से मिसको सेट कर देंगे तो इसको थो पिन प्लोग इसको फटाफट से खोल लेंगे और वैर में इसको लगा लेंगे उसके बाद क्या करेंगे दोनों एयर डाइट में से थोड़ा थोड़ा हम लेंगे और उसको मिलाकर उपर नीचे जो हमने पीवेज शीट लगाया था उसके उपर लगा कि इससे भी अच्छे से सील आमें कर लेना है गाइज एयर डाइट सुक चुका है आप देख सेकते हमारा जो वाटरी एटर बिल्कुल बनकर रेडी है और इसको आम बाहर लेके जाएंगे टेस्टिंग के लिए तो इसके लिए मैंने यहां पर एक प्लांप जैसा बनाया है पीज़ेट से इसको वाल में माउंट करने के दो के लिए पर इसको फटब तबांथ से बहर लेगर के जाते हैं गएесь कहरे चुका हूं आपको ठेस्टिंग करके दिखाने के लिए यहां पे आमने पाइब के थरू वाटरी में पानी देंगे और वाटरी एटर को यहां पर आमने वाल माउंट कर दिया है और यहां पर व पावर कनेक्शन कर दिया है ये 220 वोल्ट हम इसमें इंपूट कर दिया है अभी स्वीच को हम अन करेंगे स्वीच को अन करते हैं यह जो वाटर हेटर है चालू हो जाएगा यहां पर यह जो एलेडी है यह जलना स्टार्ट हो गया है आपको कैमरा में देख रहा होगा कि यह ब गरम निकलना स्टार्ट हो गया है पानी बहुत ज्यादा गरम है इसको हाथ लगाने के लिए नहीं हो रहा है अब इस डिजिटल टेंपरेचर मीटर में आपको चेक करके दिखाएंगे अभी जो टेंपरेचर 27.1 दिखा रहा है अभी कितना टेंपरेचर इसका जुब पानी आ रहा है वह दिखाएंगे आपको और यह दीरे दीरे बढ़ना स्टार्ट हो गया है आपको दिखा दू यह 58 तक आगया क्योंकि बहुत ज्यादा गरम है पानी 60 तक आगया आपको देख सकते हो अभी थोड़ा सा थंड़ा हो गया है पानी इसलिए थोड़ा कम दिखा रहा इसलिए 46 तक दिखा रहा है आप देख सेकते हो क्योंकि बाल्टी का पानी अभी अच्छा घासा गरम है तो आप लोगों को क्या करना होगा पानी को बिल्कुल स्पीड में नहीं छोड़ना है धीरे धीरे करके चालू करना है तो यह अच्छे से गरम पानी निकाल पाएगा और काफी अच्छे से भी यह वर्क करेगा तो आप लोगों को यह जो रूम हेटर अच्छा लगा है तो कमेंट में जरूर बताइएगा साथ ही चनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलेगा तो फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ तब तक आप दोस्त रहिए सुरक्सित रहिए जाहिन